पूरा पोर्स हमारा कम्प्लीट होने ही वाला है कुछ ही टाइम में तो I hopes आप सारे वीडियो को follow कर रहे होंगे चलिए start करते हैं KPO knowledge, process, outsourcing बहुत से बच्चों को BPO और KPO में difference नहीं पता है तो अचकी वीडियो में वो भी समझने वाले हैं सबसे पहले KPO की meaning in KPO business firm get knowledge related work done from an outside firm knowledge related work done knowledge related, right? मतलब अगर firm को कोई भी काम करते वक किसी भी चीज़ की कमी महसूस होती है कि हमें right knowledge नहीं है इस काम को करने की तब KPO firm KPO firms होती, consultancy firm होती है आप उन firms के मदद ले सकते हैं अपने काम को करने के लिए हो रहा है clear? इन KPO firms get knowledge related work done from an outside firm knowledge related task knowledge related task CA नहीं है तो CA की अपने advice ले लिए legal process के लिए कोई lawyer नहीं है तो lawyer की अपने advice ले लिए तो ये क्या है सारे? knowledge related task जिसकी आपको knowledge नहीं है आप किसी outside firm से करवा रहे हो वहाँ पर क्या था? BPO में business process अपने काम को ही नहीं है वह काम किसी और से करा रहे हो यहाँ पर basically deal कर रहे है knowledge से related उस काम को करने की knowledge नहीं है तो जैसे ही आपको काम की knowledge मिन जाती काम आप ही कर रहे है difference पता लग रहे है आप काम ही किसी औरो से करवा रहे है BPO आपको काम की knowledge नहीं है knowledge ले रहे हो, काम खुदी कर रहे हो that is called KPO knowledge, process, outsourcing right, customer के earphone करते हो, कोई भी दिक्कत आती है तो क्या, वो चीज़े operate करते हैं या आपको knowledge देते हैं आप अपने phone से खुदी operate करते हैं सारी चीज़े आप खुदी करते हैं, that is called KPO basic difference clear हो रहा है चले आगे बढ़ते हैं, features of KPO KPO creates value for clients KPO creates value for clients by providing business expertise business को दिक्कत आ रही है, call करेंगे यह interaction करेंगे, जैसे भी मिलेंगे, जूलेंगे, जैसे भी करके, जो outside firm होगी, consultancy वगेरा होगी वो इनको expert services provide कराएगी मतलब जो भी इनकी problem है, उसका solution provide कराएगे, यही हो रहा है, customer के रहा है, आप phone करते हो, customer के रहा है, example लेते हैं, तो वो आपको expert अपनी services देते हैं, जो आप नहीं जानते हैं जैसे ही वो बताते हैं, आप ठीक्था करते हैं, अपने business का और आपका business अच्छे से run करने लग जाता है, हो रहा है clear, तो यहाँ पर outside firm आपको business expertise देती है specific knowledge related task के लिए, right, second है KPO involves advanced analytical thinking, technical skill and decisive judgment अब यह उन लोगों के लिए बोला है, जो की KPO provide करा रहे हैं, जो knowledge को provide करा रहे हैं, businesses को वो उनका analytical thinking thinking बहुत शार्क होनी चाहिए, एक तो अपने जिस भी चीज के लिए वो बैठे वे हैं, जो भी expert services provide करा रहे हैं, उसमें वो expert होने चाहिए, right उनकी analytical thinking तेज होनी चाहिए, reasoning power तेज होनी चाहिए, technical skill तेज होनी चाहिए, मतलब अगर आपको phone customer care phone कर रहे हो, आप phone में खराबी होगई, तो उनको phone की knowledge होनी चाहिए, technical skills उनमें होनी चाहिए decisive judgment, quickly उनको decide करना आना चाहिए, कि भाई customers को हमें क्या जवाब देना है, जल्दी situation के according, अपने answers change करने, प्लस communication skills strong होनी, बहुत जरूरी है right clear, third KPO increases efficiency and result in साथ काम नहीं कर रहे हैं, गलतियों के साथ काम नहीं कर रहे हैं, जहांपर भी गलती हो रही है KPO की help ले रहे हैं, वो KPO की मदद से काम जल्दी हो रहा है, ठीक हो रहा है cost भी save हो रही है, नहीं तो पहले क्या होता, cost wastage हो रहा था, time effort और money का क्योंकि हम गलत काम कर रहे थे, उससे loss हो रहा था, resources का wastage हो रहा था अब हम पहले ही, कलती करते ही KPO की मदद ले रहे हैं, उसकी मदद से increases efficiency, cost भी save हो रही है, बच्चो clear हो रहा है, yes or no comment box में लिखके बता, यह right services included in KPO कौन-कौन से services KPO में include होती है बहुत सारी है, 4-5 जो नाम दे रहे हैं, books पगेरा में, उनके नाम देख लेते हैं research services product बनाना है, product sold out करना है product customer सक पहुचाना है, market की research बिल्कुल नहीं करी है, तो market research business research, legal research, सारे researches जो हैं, वो research services में आ जाएगी, यह भी KPO आपको provide कराता है, अगर आपको knowledge नहीं है कैसे क्या fact finding करनी है correct clear, legal process legal formalities के बार में बिल्कुल भी knowledge नहीं है, business के लिए जरूरी है एक lawyer होना, एक CS होना company secretary होना, lawyer होना LLB होना, advocate या lawyer होना आपके पास, अगर नहीं है तो आपको KPO help कर सकता है legal process को सही से deal करने के लिए, right patent की services, अगर आप कोई product बना रहे हैं, आप चाहते हैं कोई और copy नहीं करें, तो आप अपने patent copyright मतलब claims के लिए knowledge ले सकते हैं KPO services के तुरू, data analytics data से जुड़ी मतलब आज के time बे जो online businesses हो रहे हैं, data capture करना मतलब customers का feedback जानना, और उनके data को capture करना, पता करना कितनी sale हुई है किस time पे हुई है कितने रुपी के हुई है, तो सारी चीज़े data analytics का काम है जो की आपको KPO services provide कराएगा मतलब digital marketer है, जो आपको सारी चीज़ों की information देगा, आपकी shopping habits, customer की shopping habits से सारी चीज़ों के बारे में, right last evaluation वगेरा, CA वगेरा, जो भी services provide कराते हैं balance sheet वगेरा देखना, accounts वगेरा audit करना, valuation करना, इसके लिए भी आप KPO की help ले सकते हैं, अपने सारे accounts वगेरा काम को ठीक से करवाने के लिए, right, तो KPO का simple सा concept है, knowledge related task को outside agency से कराना, तक कि आपकी work efficiency increase होते रहे, resources का wastage ना हो, right clear, I hope so, KPO clear हुआ, और KPO और BPO के बीच में difference भी clear हुआ, कोई भी confusion है, comment box आपके लिए है personal question, Instagram आपके लिए है, TikTok में follow कर सकते हैं Facebook में follow कर सकते हैं हर जगे मुझे follow कर सकते हैं link सारे आपको description में मिल जाएंगे telegram group है हमारा, वो भी आप join कर सकते हैं, सुनी लदिकारी नाम से ही है search करेंगे मिल जाएगा आपको, right मिलिंगे next video में, किसी और interesting topic के साथ अब तर पढ़ते रहे है मेहनत करते रहे है, क्योंकि आपका भी कि एदे नागा, आपको बढ़ते हैं